साथियों, गारंटी की इस चर्चा के बीच, आपको जूठी गारंटी देने वालों से भी सावधान रहना है और जिन लोगों की अपनी कोई गारंटी नहीं है, वो आपके पास गारंटी वाली नई-नई स्टीम लेकर आ रहे हैं उनकी गारंटी में छिपे, खोट को पहचान लीजिए, जूठी गारंटी के नाम पर उनके दोखे के खेल को बांप लीजिए साथियों, जब वो मुक्त बिजली की गारंटी देते हैं, तो इसका मतलब है कि वो बिजली के दाम बढ़ाने वाले हैं जब वो मुक्त सबर की गारंटी देते हैं, तो इसका मतलब है कि उस राज की याता यात वबस्ता बरबाद होने वाली है जब वो pension बढाने की guarantee देते है तो उसका मतलब है कि उस राज में कर्वचारियों को समय पर वेतन भी नहीं मिल पाएगा जब वो सस्ते petrol की guarantee देते हैं तो इसका मतलब है कि वो tank बढ़ा कर आप भी जेब से पैसे निकालने की तैयरी कर रहे है जब वो रोजगाल की गारंटी देते हैं तो इसका मतलब है कि वो वहां के उद्योग जंदों को चोपड़ करने वाली नीतिया लेकर के आएंगे कॉंग्रेश जैसे दलो की गारंटी का मतलब नियत में खोड और गरीब पर चोड यही है उनके खेर वो सतर सालों में गरीब को भरपेट भोजन देरी की गारंटी नहीं दे सके लेकिन ये प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना से 80 करोड से जादा लोकों को मुपतराशन की गारंटी मिली है मुपतराशन मिल रहा है वो सतर सालों में गरीब को महंगे इलाज से चुटकाराशन की गारंटी नहीं दे सके लेकिन आईश्मान योजना से 50 करोड लाभारतियों को स्वास्त विमा की गारंटी मिली है वो सतर सालों में महिलाओं को दुवे से चुटकारा दिलाने की गारंटी नहीं दे सके लेकिन उजवला युजरा से करीब दस करोण महिलाओं को दुवा मुक्त जीवन की गारंटी मिली है वो सतर सालों में गरीब को पेरो पर खड़ा करनी की गारंटी नहीं दे सके लेकिन मुद्रा विज्रा से साड़े आठ करोर लोगों को सम्मान से स्वरोदगार की गारंटी मिली है उनकी गारंटी का मतलब है कहीं ना कहीं कुछ गड़बड है आज जो एक साथ आने का दावा कर रहे है सोचल मिडिया में उनके पुराने बयान वायरल हो रहे है वो हमेशा से एक दूसरे को पानी पी-पी करकर कोशते रहे है यानि विपक्षी योग जोटा एक जोटा की गारंटी नहीं है यह परिवारबादी पार्टियां सिर्व अपने परिवार के भले के लिए काम करती आई है यानि उनके पास देश के सामाने मान्भी के परिवार को आगे ले जाने की गारंटी नहीं है जिन पर ब्रस्टा चार के आरोप है वो जमानत लेकर के बहार गुम रहे है जो गोटालों के आरोपों में सजात काट रहे हैं वो एक मंच पर दिख रहे हैं यानि उनके पास ब्रस्टाचार मुक्त शासन की गारंटी नहीं है वो एक सुर्मे देश के खिलाब बयान दे रहे हैं वो देश विरोधी तत्वों के साथ बैठा के कर रहे हैं यानि उनके पास आतंगवान मुक्तभार्स की गारंटी नहीं है वो गारंटी देकर निकल जाएंगे लेकिन बुगतना आपको पड़ेगा वो गारंटी देकर अपनी जेब बर लेंगे लेकिन नुक्सान आपके बच्चों का होगा वो गारंटी देकर अपने परिबार को आगे ले जाएंगे लेकिन इसकी किमत देश को चुकानी पड़ेगी इसलिए आपको कॉंग्रेस समेथ ऐसे हर राज नतिक दल की गारंटी से सतर्क रहना है साथियों इन जूठी गारंटी देने वालों का रविया हमेशा से आदिवाचों के खिलाप रहा है पहले जन जातिये समधाय के युवाओं के सामने भाषा की बड़ी चुनोती आती थी लेकिन नई राज्तिय सिक्षा निति मैं अब थानी अब हाथा में पढ़ाई की सुविदा दी गई है लेकिन लेकिन जूठी गानेटी देने वाले एक बार फिर राश्तिय सिक्षा निति का विरोध कर रहा है ये लोग नहीं चाहते कि हमारे आदिवासी भाई बेहनों के बच्चे अपनी भाषा में पढ़ाई कर पाएं वो जानते हैं कि अगर आदिवासी दलीत पिछडा और गरीब का बच्चा आगे बढ़ जाएगा तो इनकी वोट बेंक की सियासत चौपट हो जाएगी मैं जानता हूँ आदिवासी इलाकों में स्कूलों का कॉलेज का कितना महत्व है इसलिए हमारी सरकार ने 400 से अधी नए एकलव्य स्कूलों में आदिवासी बच्चों को आवासिय सिख्चा का आउसर दिया है साथियो पहले की सरकारों ने जन जाते समाज की लगातार उपेक्षा की हमने अलग आदिवासी मंत्राले बनाकर इसे अपनी प्रात्फिक्ता बनाया हमने इस मंत्राले का बजेट तीन गुना बढ़ाया है पहले जंगल और जमीन को लूटने वालों को समरक्षन मिलता था हमने फॉरेस राइट एक के तहट 20 लाग से जादा टाइटल बाटे है उन लोगों ने पेशा एक के नाम पर इतने वर्षों तक राजनितिक रोटियां से की लेकिन हमने पेशा एक लागू कर जन जातिय समाथ को उनका दिकार दिया पहले आदिवासी परंपरों और कला कौशल का मजाग बनाये जाता था लेकिन हमने आदि महोत्सव जैसे आयोजन शुरू किये साथियों बीते नव वर्षों में आदिवासी गौरव को सहयते और समरुद्ध करने के लिए भी निरंतर काम हुआ है अब भगवान बिर्शामुंडा के जन्म दिन पर 15 नमेंबर को पुरा देश जनजातिय गौरव दिवस बनाता है आदिवासी शुतंतरता सेनानियों को समर्पित मुज्यम बनाये जा रहे हैं इन प्रयासों के बीच हमें पहले की सरकारों का व्यहवार भी बुल्ला नहीं है जिन्होंने दसकों तक देश में सरकार चलाई उनका रविया आदिवासी समाज के प्रती गरिवों के प्रती और सम्वेदन सील और अपमान जनक रहा जब तक आदिवासी महिला को देश का राश्पती बनाने की बात आई थी तो हमने कई दलों का रविया देखा है आप MP के लोगों ने भी इनके रवियों को साच्छा देखा है जब सरडोल संभाग में केंद्रिय जन जातिय विश्व विद्यालय खुला तो उसका नाम भी उन्होंने अपने परिवार के नाम पर रख दिया जब कि सिवराज जी की सरकार ने छिंद्र वाड़ा विश्व विद्यालय का नाम महान गौन क्रांतिकारी राजा शंकर साह के नाम पर रखा है तंतिया मामा जैसे नायकों की भी उन्होंने पुरी उपेख्षा की लेकिन हमने पाताल पानी स्टेशन का नाम तंतिया मामा के नाम पर रखा उन लोगों ने गौन समाज के इतने बड़े नेता स्री दल्वीर सिंजी के परिवार को भी अपमान किया उसकी भरपाई भी हमने की हमने उन्हें सन्मान दिया हमारे लिए आदिवासी नायोकों का सम्मान हमारे आदिवासी युवाओं का सम्मान है आप सभी का सम्मान है साथियों हमें इन प्रयासों को आगे भी बनाए रखना है उन्हें और रप्तार देनी है और ये आपके सयोग से आपके आशिरवाद से ही सम्मभ होगा मुझे विश्वात है आपके आशिर्वात और रानी दुर्गावती की प्रिणा ऐसे ही हमारे पत्प्रजशन करती रहेगे